नमस्कार दोस्तों, एक साल की देरी, हफ्तों की नकारात्मक सुर्खियों और सार्वजनिक प्रतिक्रिया के बाद tokyo olympic शुक्रवार को फाइनली फुकुशिमा में सॉफ्टबॉल खेल के साथ tokyo olympic खेलों की शुरुआत हुई। जापान ने 2020 खेलों के पहले राउंड में ऑस्ट्रेलिया को 8-1 से हराया, जो कोरोनावायरस मामलों में वृद्धि के बाद आपातकाल की स्थिति में tokyo के साथ जनता के समर्थन के लिए संघर्ष कर रहा है। अधिकांश olympic से प्रशंसकों को रोक दिया गया है और खेल फुकुशिमा में खाली स्टैंड के सामने हुआ। अंतर्राष्ट्रीय olympic समिति के लिए इस मुकाम तक पहुंचना काफी कठिन काम रहा है क्योंकि tokyo olympic 2020 में महामारी के कारण स्थगित कर दिया गया था। लेकिन अभी भी कोविड 19 पूरे जापान में अशांति का कारण बना हुआ है, जिसका पहला कोविड पॉजिटिव मामला पिछले सप्ताहांत में एथलीट के गांव में आया और 70 से अधिक मामलों अभी तक सामने आ चुके हैं क्योंकि जापान 22 अगस्त तक चौथे आपातकाल की स्थिति में है। फिर भी आईओसी और जापान के अधिकारियों ने यह स्पष्ट कर दिया है, यह आयोजन अभी जारी रहेगा। रॉयटर्स के मुताबिक बजट पहले ही अनुमानित 15.4 अरब डॉलर हो गया है और अधिक अरबों रुपए दांव पर हैं। मंगलवार को tokyo olympic आयोजन समिति के अधिकारी तोशीरो मुतो ने महामारी के कारण अंतिम समय में खेलों को रद्द करने से इनकार नहीं किया। कोविड प्रोटोकॉल में एथलीटों के लिए डेली नाक स्वाब परीक्षण की आवश्यकता होगी। olympic विजेताओं को संपर्क सीमित करने के लिए एक ट्रे पर पदक भी प्राप्त होंगे और समारोहों के दौरान हाथ मिलाने या गले लगाने की अनुमति नहीं होगी। अंत में साल 2032 में olympic खेलों की मेजबानी करने वाले शहर की भी घोषणा कर दी गई है। ऑस्ट्रेलिया का ब्रिसबेन शहर साल 2032 में होने वाले olympic खेलों की मेजबानी करेगा। अंतर्राष्ट्रीय olympic समिति आईओसी ने इसकी घोषणा कर इस पर मोहर भी लगा दी है। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।